नमस्कार दोस्तों, आपका भी WhatsApp बैन हो गया है और आप भी परेशान हैं, इसके बहुत सारे मेथड यूज़ कर चुके हैं, मेल पे मेल कर चुके हैं, ठीक है, और यूट्यूब की दुनिया भर की वीडियो देख चुके हैं, फिर भी आपका WhatsApp बैन नहीं हो, अनबैन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आज इस वीडियो पे, इस वीडियो में हम आपको फुल डिटेल के साथ बताएंगे कि क्यों बैन हुआ है, क्या नहीं करना चाहिए और कैसे अनबैन होगा, ए टू जेड सारा प्रोसेस बताएंगे, ठीक है। हम उन चैनलों की तरह नहीं है कि अपना व्यूअर्स बढ़ाने के लिए कुछ भी ऑडियंस को बता दीजिए, कुछ भी मतलब घुमा दीजिए, ऐसा कुछ हमारा कंटेंट होता ही नहीं है। आप मेरे चैनल पे जाकर के देख लेना, मेरा चैनल पे जो भी कंटेंट है बिल्कुल रियल और सटीक जानकारी हम देते हैं, ठीक है। हाँ, वो बात सही है कि मतलब बैकग्राउंड में हमने खूब अच्छा खासा डेकोरेट नहीं किया है, है ना, मतलब हम लोगों को जैसे हम लोगों को लोग, लोग सपोर्ट ही नहीं करते हैं, जहाँ दिखता है लोग लाइक मार के चले जाते हैं और जो नहीं दिखता है लाइक ही नहीं करते हैं लोग। कितना हुआ अच्छा बनाइए वीडियो, कितना हुआ अच्छा कंटेंट बनाइए, कितना हुआ अच्छी जानकारी दीजिए, लेकिन जब डेकोरेशन नहीं है, अच्छी मतलब लाइटिंग नहीं है, मतलब बैकग्राउंड में देख रहे हो मेरा मतलब बैकग्राउंड में क्या दिख रहा है, तो इस तरह का जो रहता है, लोग दिखना जो दिखता है ना, कहते हैं ना जो दिखता है वो बिकता है, उस पर लोग लाइक करते हैं। नॉलेज पे नहीं कि क्या बता रहा है, क्या अगला कह रहा है, क्या सही जानकारी दे रहा है, गलत जानकारी दे रहा है। ये लोग यूट्यूबर, मैक्सिमम यूट्यूबर को हमने देखा है। देखिए भाई, मेरा भी WhatsApp ब्लॉक हुआ है, अनबैन हुआ है, मैं पर्सनली इस चीज़ को समझा हूँ, ठीक है, फिर आपको समझा रहा हूँ, बता रहा हूँ क्या करना है नहीं करना है। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि कौन यूट्यूबर बढ़िया पढ़ाता है, बताता है, कितना कौन अच्छा समझाता है, उसको आप सपोर्ट करिए, उसको आप लाइक करिए। ये नहीं कि आपने डेकोरेशन देख लिया, खूब अच्छा मतलब लाइटिंग वगैरह बहुत अच्छा डेकोरेट किया हुआ है तो बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा काम करता होगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो आपको मैं बता दूं, अब हम बात करते हैं WhatsApp के ऊपर। तो देखिए WhatsApp में पहला चीज़ तो ये है कि अगर आप WhatsApp के दो एप्लीकेशन के अलावा अगर आप तीसरा कोई भी ऐप इंस्टॉल कर रखें अपने कंप्यूटर या मोबाइल या कहीं भी, तो वो उससे बैन हो सकता है। जैसे जी बी WhatsApp हो गया, या इस तरह के थर्ड पार्टी ऐप जो है ना, दुनिया भर के ऐप हैं, वो उससे मतलब ये WhatsApp बैन कर सकता है आपके WhatsApp को, ठीक है, WhatsApp account को, ठीक है। दूसरा जो चीज़ होता है कि बल्क मैसेजिंग कोई कर दिया, जैसे आपका कोई बिजनेस है, आप कोई व्यवसाय करते हो, ठीक है, कुछ भी ए टू जेड, चाहे आप कोई प्रोडक्ट बेचते हो, कोई सर्विस देते हो या कुछ भी करते हो, तो उस सर्विस का आपने अननोन नंबर पे जो आपने सेव नहीं किया, पहले चैटिंग नहीं किया है उस पर, और अननोन नंबर पे धड़ाधड़ धड़ाधड़ मैसेज भेजते जा रहे हो, भेजते जा रहे हो, पचास सौ मैसेज तक तो जाएगा, लेकिन जैसे ही आप सौ से अधिक होगा तुरंत आपके WhatsApp को बैन कर देगा। अच्छा, पहले क्या होता था कि जैसे ही बैन होता था तुरंत हम मैसेज करते थे, खुल भी जाता था, ठीक है, आप देखे होंगे। <clears throat> लेकिन अभी क्या है कि जितना मैसेज करते रहो करते रहो करते रहो, कोई रिप्लाई नहीं आ रहा, आ भी रहा है तो बोल रहा है कि नहीं खुलेगा, ठीक है। लेकिन परेशान नहीं होना भाई, खुलेगा। क्या करना है उसको आप मैं लास्ट में बता रहा हूँ, ठीक है। नॉलेज देंगे, ऐसा नहीं है कि आप स्किप करके भगाते चले जाओ भगाते चले जाओगे और लास्ट में हम नॉलेज देंगे, नहीं, नॉलेज बीच में ही मिलेगा, लेकिन वीडियो को लास्ट तक देखना है बिना स्किप किए हुए, ठीक है भाई।
चलिए <clears throat> तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे क्यों ब्लॉक हुआ है, ठीक है। तो WhatsApp जो होता है, WhatsApp ये कहता है कि आप पर्सनली किसी से जुड़िए, जैसे पर्सनल व्यक्ति है उससे आप जुड़ करके बातचीत कर रहे हैं, आपको प्रमोशन, प्रचार, ठीक है, अपना बिजनेस के लिए ये यूज़ नहीं करने के लिए लेता है। आपको पता है कि WhatsApp बिजनेस और WhatsApp नॉर्मल WhatsApp जो होता है, जो प्ले स्टोर से हम लोग डाउनलोड कर पाते हैं, तो ये जो दो एप्लीकेशन है ये ऑफिशियल ऐप है WhatsApp के, ठीक है। इसके अलावा और कोई भी ऐप नहीं है जिससे कि आप WhatsApp यूज़ कर सकें। अगर यूज़ करते भी हैं, जैसे जी बी WhatsApp हो गया, और भी बहुत सारे WhatsApp के एप्लीकेशन हमने देखे हैं, तो ये क्या है, थर्ड पार्टी ऐप होते हैं। और चूंकि आप इस पर ज़्यादा मैसेजिंग कर देते हैं एक ही व्यक्ति से या फिर अलग-अलग नंबर पे, तो आपका WhatsApp यहाँ से ही बैन हो जाता है। और मैक्सिमम जैसे क्या है, मेरा एक कंपनी है, ठीक है, तो इस कंपनी का प्रमोशन, प्रमोशनल मैसेज हम लोग नए-नए नंबर पे भेजते रहते हैं। तो नए नंबर पे जब भेजते हैं तो नए नंबर पे जैसे ही मैसेज आता है दो चार पाँच दस, तो WhatsApp को लगता है कि ये स्पैम फैला रहा है, तो स्पैम की वजह से उसको क्या करता है, बंद कर देता है। <clears throat> अब बंद कर दिया तो पिछले दो तीन महीने चार महीने पहले जब हम लोग वो करते थे, तुरंत मैसेज करते थे, शाम तक यानी चौबीस घंटे के अंदर वो एक्टिवेट हो जाता था, मतलब WhatsApp हमारा ओपन हो जाता था, ठीक है। लेकिन अभी क्या है, अभी WhatsApp ओपन ही नहीं कर रहा, मैसेज करते रहिए, थक जाइए। मतलब मेरे पास पंद्रह सोलह मेल आईडी है WhatsApp के, ऑफिशियल मेल आईडी, लेकिन उसमें मेल करते करते हम थक गए हैं, मेल मतलब WhatsApp ओपन हो ही नहीं रहा है, ठीक है। तो क्या करना है ये आप समझिए। देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जब WhatsApp अनबैन हो जाएगा, जब आपका WhatsApp ओपन हो जाएगा, तो आपको करना क्या है। सबसे पहले कि जैसे ओपन हो जाता है तो आप एकदम शांति से पड़ जाइए। एकदम शांति से का मतलब कि उसमें कुछ भी अननोन नंबर पे मैसेज करिए ही मत। आप अपने फैमिली मेम्बर से, अपने फ्रेंड से, अपने दोस्तों से बात करिए, ठीक है, वीडियो कॉल करिए, बस इतना ही। नए नए नंबर पे आपको कॉल करना ही नहीं है, बात करना ही नहीं है, ठीक है। एक आध दो हो गया तो ठीक है, कोई बात नहीं है, लेकिन मतलब मैक्सिमम नंबर पे आपको नहीं करना है, तो फिर परमानेंटली बैन हो जाएगा। परमानेंटली बैन हो गया मतलब कभी नहीं, कभी ओपन ही नहीं होगा वो नंबर आपका, मतलब रजिस्टर हो गया कि अब कभी ओपन ही नहीं करना है। ऐसा कुछ है, बहुत सारे नंबर ऐसे हैं जो परमानेंटली बैन हुए हैं और उसको मतलब मेहनत करते रहिए वो नहीं होता है, <clears throat> ठीक है। तो अभी करना क्या है आपको, सबसे पहला आपका काम ये है कि आपको जब WhatsApp आपका बैन हो जाए, ठीक है, देखिए व्हाट यूट्यूब पे बहुत सारे आपको ट्रिक मिले होंगे, आप कॉन्टेक्टस में जा करके यहाँ पर ये मैसेज लिख दो, मेरा मैसेज लिखोगे ना तो ये हंड्रेड परसेंट ओपन हो जाएगा, यूट्यूब छोड़ दूंगा, ये कर दूंगा। ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई, सटीक जानकारी कोई दे नहीं रहा है। मैक्सिमम मैं जानकारी क्या बता रहा हूँ, सब लोग यही घुमा रहे हैं, गोल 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 गोल। अरे मैं भी माथा मतलब मेरा माथा एकदम वो हो गया था। क्यों हुआ था पता है? मेरा ऑफिशियल नंबर जो मैं ऑफिस में यूज़ करता हूँ, सबको दे चुका हूँ, वो ऑफिशियल नंबर से मैंने बल्क ब्रॉडकास्ट कर दिया था, बहुत सारे लोगों को मैसेज कर दिया था और वो नंबर बंद हो गया था। अब बताओ वो नंबर जब बंद हो गया, अब मैं एकदम पागल, हर जगह पैसा देने में तीन तीन चार चार हज़ार रुपये देने तक मैं तैयार था यार, कि यार तीन हज़ार रुपये ले लो, पाँच हज़ार रुपये ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरा WhatsApp वही वाला WhatsApp ओपन करा दो। अब मेरे माइंड में ये हो गया था यार कि अब तो बंद हो गया, अब इस नंबर से मैं ज़िंदगी में कभी चला ही नहीं पाऊँगा, ऐसा कुछ हो गया था मेरे साथ। लेकिन फिर मुझे एक ट्रिक मिला और उस ट्रिक से मैंने अपने WhatsApp को अनबैन करा लिया और मेरा WhatsApp आज एकदम बिंदास चल रहा है। लेकिन हाँ, फिर इसके बाद जो जो गलतियाँ मैंने की थी वो गलतियाँ हमने बंद कर दिया, गलतियाँ अब किया ही नहीं हमने। देखिए करना क्या, सबसे पहले जिस दिन WhatsApp आपका बैन होता है उस दिन से लेकर के पंद्रह से लेकर तीस दिन तक आपको लगातार मेल करना है और धैर्य बना करके, ये नहीं कि अभी आज मेल किया आज खुल जाएगा, नहीं, आपको मैक्सिमम दो दिन पर तीन दिन पर मेल कर देना है। मेल आईडी क्या है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा लिख दूंगा, कौन कौन सी मेल आईडी आपको आ, मतलब किस पे मेल करना है ये सारा कुछ लिख दूंगा। मैटर भी लिख दूंगा क्या लिखना है, मैटर कुछ भी लिख सकते हो यार, ऐसा कुछ मैटर नहीं है उसमें। आप कुछ भी लिख दो कि मेरा नंबर आ, आ, मतलब बैन हो गया है, आप मुझे प्लीज़ अनबैन कर दीजिए, आप बोल के भी लिख सकते हो, ठीक है, या इंग्लिश में please unban my WhatsApp number, बस इतना छोटा सा, बस और कुछ थोड़ी ना है, बहुत बड़ा बढ़ा चढ़ा के नहीं लिखना है, ठीक है। अच्छा, एक ट्रिक और बताया हमने उसमें, मतलब एक और यूट्यूबर बताया कि आप एक काम करिए कि आप जो है नया सिम खुलवाइए उसी नंबर पर, उसी नंबर पर नया सिम खुलवा करके और नए मोबाइल में लॉगिन करके देखिए। मैंने उसको वो भी करके देखा, नहीं खुला, ठीक है। तो ऐसा भी नहीं है यार, झूठ में तीन चार सौ रुपया उधर नुकसान हो गया, दूसरे सिस्टम में या दूसरे मोबाइल में ले जाकर के एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहाँ वहाँ भी वही मैसेज वही भी आ रहा है, फिर से वही मैसेज करना पड़ेगा कि मेरा नया नंबर मैं लिया हूँ, ये ऑन बैन बता रहा है, बैन बता रहा है, ये ऐसा कुछ नहीं भाई। आपको जब WhatsApp बैन कर दिया तो कम से कम पंद्रह से तीस दिन तक, कम से कम बता रहा हूँ, मैक्सिमम हो सकता है पंद्रह से तीस दिन तक आपको इंतजार करना है, धैर्य बनाना है। उसके बाद WhatsApp ऑटोमेटिकली आपका जो है अनबैन कर देगा, ठीक है। अच्छा, उसके अंदर आपको करते क्या रहना है, दो दो दिन पे तीन तीन दिन पे WhatsApp को मैसेज भेजते रहना है। दो दिन पे मैसेज भेजिए, तीन दिन पे मैसेज भेजिए, ठीक है। फिर उसके बाद उधर से रिप्लाई आ रहा है, पढ़िए क्या रिप्लाई दिया, नहीं समझ में आया, फिर से दो दिन के बाद मैसेज करिए। बस यही आपको काम करना है। लेकिन हाँ, लगातार पंद्रह दिन तक, तीस दिन तक, मैक्सिमम तीस दिन के अंदर हंड्रेड परसेंट गारंटी मैं कह रहा हूँ कि मैं आपका WhatsApp जो है अनबैन हो जाएगा। अगर आपका WhatsApp number unban नहीं होता है तो फिर आप मुझे इस वीडियो पे आकर के तीस दिन तक, तीस दिन के बाद कमेंट करना, अभी कमेंट मत कर देना, ठीक है। तीस दिन के बाद आके कमेंट करना, फिर मैं आपको पर्सनली आपका जो है हेल्प करूंगा कि आपका WhatsApp बैन हुआ तो परमानेंटली बैन हो गया। देखिए परमानेंटली बैन हो गया तो भैया कोई नहीं कुछ कर सकता है, लेकिन आपका एक दो बार तीन बार बैन हुआ था और फिर से बैन हुआ है तो ये हो जाएगा। मैक्सिमम क्या होता है कि जैसे बैन होता है तो रिव्यू का नीचे आता है कि रिव्यू कर लें, आप लिख करके रिव्यू कर सकते हैं। और एक ये आता है कि नहीं नहीं आप रिव्यू नहीं कर सकते, आप register new number, new number register लिखने के लिए आ जाता है। तो ये दोनों तरह के एरर आते हैं। जैसे बहुत बार अगर वो हो गया, बैन हो गया तो रजिस्टर न्यू नंबर लिखेगा, ठीक है, यानी कि परमानेंटली बैन जैसा हो जाता है, टेम्पररी बैन कर दिया तो वो इस तरह का होगा। लेकिन अगर एक दो बार बैन करता है तो रिव्यू के लिए लिखेगा कि आप रिव्यू अपना लिख दीजिए, चौबीस घंटे के अंदर ओपन हो जाएगा। तो मेरा तीन चार बार तो ऐसा हुआ था, रिव्यू में चला गया था, मतलब जब आता था तीन बार चार बार तो रिव्यू हम लिख देते थे, चौबीस घंटे में ओपन हो जाता था।
मेरा ऑफिशियल नंबर था तो ज़्यादा हमने ध्यान नहीं दिया, लेकिन जिस दिन जब WhatsApp बंद कर दिया, जब मेरा सात दिन के बाद WhatsApp ओपन हुआ, तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि हाँ यार ये मतलब इस तरह का नहीं है। अगर आप WhatsApp मैसेजिंग के लिए मतलब WhatsApp पे मैसेज करने के लिए आप चाहते हैं कि नहीं वो करें, तो आप WhatsApp एपीआई ले लीजिए। WhatsApp एपीआई लेते हैं, भले थोड़ा सा कॉस्टली तो पड़ता है, लेकिन वही सही तरीका है और कोई सही तरीका नहीं है। दूसरा तरीका ये है कि आप कोई पुराना नया नंबर लीजिए जो पुराना WhatsApp पे रजिस्टर्ड हो, और उसको लीजिए जो आपके आपके बिजनेस से मतलब है ही नहीं, अगर अगर बैन भी हो जाए तो बहुत काफ़ी वो ना हो, ठीक है, बहुत काफ़ी प्रॉब्लम ना हो आपको, तो आप उस तरह का नंबर यूज़ करिए जो ऑफिशियल यू नंबर ना हो, दूसरा कोई नंबर यूज़ करिए, नया ओपन करा लीजिए, या फिर पुराना ही जो WhatsApp है उस पर आप नहीं कर रहे हैं भाई, पर, पब्लिक के लिए नहीं रखे हैं, प्राइवेट रखे हैं, बहुत पुराना WhatsApp है तो उसी को यूज़ कर लीजिए, आपका WhatsApp चलेगा। लेकिन अब बहुत ज़्यादा नहीं, आप दिन भर में 200-300 मैक्सिमम नया नंबर पे भेज सकते हैं। उसमें भी लिमिटेशन लगाइए, कम से कम एक सेकेंड नहीं 20 सेकेंड का मैसेज दीजिए, दो मैसेजों के बीच में 20 सेकंड का अंतर होना चाहिए। एक एक व्यक्ति को मैसेज गया, अब 20 सेकंड बाद दूसरे मैसेज को, दूसरे व्यक्ति को मैसेज आएगा, 20 सेकंड का देंगे तो अनबैन बैन होने का चांस बहुत कम रहेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, मुझे लगा कि नहीं आपको बताना ज़रूरी है, क्योंकि यूट्यूब वाले इतना रेयर फैला रखे हैं कि ये करिए वो करिए, यहाँ मेल करिए वहाँ मेल करिए। अरे भैया कुछ नहीं होगा उससे, मैं थक चुका हूँ। मैं, मैं बताऊँ, मेरा बल्क मैसेजिंग का वर्क है, हम लोग बहुत काफ़ी मेरे नंबर ब्लॉक होते रहते हैं, हर हफ्ते में एक ब्लॉक होना ही है, लेकिन उसको ऑन बैन करा लेते हैं, हमको पता है कि करना क्या है, ठीक है। उसके बाद अनबैन हुआ तो फिर आपको कम से कम चार, तीन चार महीने तक उस, उस WhatsApp से कहीं कुछ करना ही नहीं है, आपको शांति से पड़े रहना है, उस WhatsApp को चलाते रहना है, जो नंबर सेव है, कॉन्टैक्ट सेव है, उनसे बातचीत करते रहना है, जिससे WhatsApp को लगे कि हाँ ये व्यक्ति जो है एक्टिव है, काम कर रहा है, WhatsApp सही चला रहा है। बाकी आप WhatsApp के मार्केटिंग के लिए अगर इसको यूज़ करना चाहते हैं तो मार्केटिंग के लिए ये नहीं बना है, क्योंकि अनऑफिशियल एप्लीकेशन डाउनलोड करके देख दे रहे हैं कि एक क्लिक कर में एक हज़ार लोगों को मैसेज भेजिए, एक क्लिक करके इतना करिए, लेकिन ऐसा नहीं है, वो ऑफिशियल नहीं है वो, ठीक है, अनऑफिशियल है और इसमें आपका WhatsApp नंबर परमानेंटली बैन हो जाएगा। तो मैं आपको ये कहूँगा कि अगर कभी भी आप प्रमोशन कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, तो अपने नंबर से मत करिए जो ऑफिशियल नंबर है, ठीक है, दूसरे कोई नया नंबर ले लीजिए, उससे करिए, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। दूसरी चीज़ कि जब आपका WhatsApp ओपन हो जाए तो आप बस एक इस वीडियो को आकर के लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कि मेरा जो है WhatsApp ओपन हो गया है, ठीक है, अनबैन हो गया है, ठीक है। और वीडियो को लास्ट तक देख लिया, अगर ये सटीक जानकारी लगी, आपको लगा कि नहीं तरीका सही है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह की नई नई वीडियो और एकदम सटीक सही जानकारी हम लोग वीडियो, वीडियो बना के देते हैं आपको। यूट्यूब की तरह घुमाने वाला नहीं, यूट्यूब पे हम भी बनाते हैं कंटेंट, लेकिन यूट्यूब पे बहुत सारे लोग जो घुमाते रहते हैं उसी में गोल गोल कि कैंडिडेट को वहाँ भेजे वहाँ भेजे, फिर ऐसे ऐसे घूमता रहे, बस गोल गोल चक्कर लगाता रहे, सही जानकारी देंगे नहीं, सही जानकारी देंगे नहीं तो part one, part two, part three, part four कैसे बनाएंगे? सही जानकारी दे देंगे एक ही, एक ही वीडियो में तो, है कि नहीं?
तो ये चीज़ है, आप इस चीज़ का इससे बचिए और आप सटीक जानकारी सही जो चैनल है उनको सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है। तो आई होप आप सभी को ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।